केंद्र सरकार के खिलाफ कांग्रेस आज एक बार फिर प्रदर्शन कर रही है। प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर की अगुवाई में कांग्रेस नेता बापू वाटिका के सामने उपवास पर बैठे हैं। कांग्रेस का ये उपवास कार्यक्रम शाम पांच बजे तक चलेगा और उपवास में कृषि मंत्री बादल पत्रलेख समेत पार्टी के तमाम दिग्गज नेता मौजूद हैं।
आंदोलनरत है और इसी कड़ी में आज बापू वाटिका में एक दिवसीय उपवास jharkhand कांग्रेस का चल रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर jharkhand कांग्रेस के अध्यक्ष राजेश ठाकुर, राज्य के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव, स्वास्थ्य मंत्री banna gupta, राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख के अलावा jharkhand कांग्रेस के तमाम पदाधिकारी यहाँ मौजूद हैं। और जिस तरीके से ये सत्याग्रह आज हो रहा है, हम जुड़ेंगे jharkhand कांग्रेस के अध्यक्ष से। अध्यक्ष जी, ये जो उपवास आज कांग्रेस ने रखा है, देशव्यापी कार्यक्रम है, क्या मैसेज देना है?
देखिए, हम लोग लगातार सत्याग्रह कर रहे हैं और सत्य के साथ आग्रह कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी, आपका और अडानी का रिश्ता क्या कहलाता है उसको बता दीजिए। देश में जो महंगाई, बेरोजगारी और नफरत चरम पर है, उसके क्या कारण है उसको बता दीजिए और उस पर काबू पाने के लिए आप क्या कर रहे हैं उसको बता दीजिए। इन्हीं बातों को आदरणीय राहुल गांधी जी ने भारत जोड़ो यात्रा के क्रम में कही थी और इन्हीं बातों को सड़क के बाद सदन में कहना चाहते थे, लेकिन उनको अपनी बातों को कहने से रोका गया और वो जो कहना चाहते थे उनकी आवाज को कुंद करके बाबा साहब का जो संविधान दिया गया है उसको कुचलने का काम किया गया। अभिव्यक्ति की आजादी की बात जो उसमें कही गई है उसको रोकने का काम किया गया। उसी के विरोध में हम लोग लगातार कार्यक्रम कर रहे हैं। आपने देखा होगा पिछले चौदह दिनों तक हम लोगों ने सभी जिलों का आदरणीय प्रभारी अविनाश पांडे जी के नेतृत्व में दौरा किया और सभी जिलों में सभा की। सभा के दौरान हमारे साथ सभी माननीय मंत्रीगण, आदरणीय कार्यकारी अध्यक्षगण, आदरणीय मंत्रीगण सभी लोग रहे और सभी लोगों ने महसूस किया कि नहीं, लोगों में आक्रोश है प्रधानमंत्री के खिलाफ, लोगों में आक्रोश है अडानी के खिलाफ। उन सारी बातों को लेकर के हम लंबी लड़ाई लड़नी है। उन्नीस तारीख को आ, हम लोगों ने पूरे राज्य में सभी जिला मुख्यालय पर प्रदर्शन किया और आज फिर से एक बार यहाँ हम लोग उपवास पर बैठे हैं और यही मांग करते हैं कि प्रधानमंत्री जी जे पी सी का गठन कीजिए और दूध का दूध और पानी का पानी कीजिए।
हमारे साथ राज्य के वित्त मंत्री भी हैं। सर, इससे पहले कांग्रेस ने कई लड़ाई लड़ी है, ये जो सत्याग्रह की लड़ाई आप लड़ रहे हैं, कहां तक आपको लगता है कि इसमें एक बार फिर से आप जीत हासिल कर पाएंगे?
देखिए, जब जब कांग्रेस ने सत्याग्रह की लड़ाई लड़ी तब तक कांग्रेस की जीत हुई।
सन उन्नीस सौ सत्रह में गांधी जी ने शुरू किया सत्याग्रह चंपारण में नीलहों के खिलाफ। नीलहे लोग जो थे वहां के किसानों को, को का शोषण करते थे, वो जीते। फिर उसी तरह से सत्याग्रह शुरू हुआ आपको गुजरात में, खेड़ा जगह है, वहां भी जीत हुई। किसानों पर टैक्स बढ़ाया गया था, वहां भी जीत हुई। और यही अस्त्र बन गया कांग्रेस का पूरे देश की आजादी की लड़ाई में। और इसी अस्त्र से कांग्रेस ने देश को आजाद किया, लोकतंत्र की स्थापना हुई। लोकतंत्र लोगों का तंत्र है, लोगों के लिए बना हुआ है, संविधान बने हैं, लेकिन अभी के समय में उन संविधान के प्रावधानों का उल्लंघन किया जा रहा है, लोकतंत्र को एक तरह से कुचला जा रहा है। तो ये फिर जरूरत है कि लोकतंत्र के पुनर्स्थापना के लिए इस सत्याग्रह का सहारा कांग्रेस ले, क्योंकि कांग्रेस का ही अस्त्र है ये, सत्य अहिंसा पर आधारित, तो हम लोग उसी में लगे हुए हैं। इस लोकतंत्र को बचाने के लिए, नफरत को हटाने के लिए, प्रेम को लाने के लिए, अहिंसा की का जो वातावरण पैदा हो रहा है उसको खत्म करने के लिए।
ये है कांग्रेस का सत्याग्रह, जिसमें साफ तौर पर तमाम नेताओं ने कहा कि सत्याग्रह वो हथियार है कांग्रेस का जिसके जरिए एक बार फिर से देश में लोकतंत्र को बचाने की लड़ाई कांग्रेस लड़ रही है। सहयोगी राजा के साथ Vipin Upadhyay, news eleven Ranchi.
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।